नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक गोयल और आप देख रहे हैं न्यू मोबाइल टेक्निकल सॉल्यूशन। तो दोस्तों मेरे पास में मोबाइल है, ये Realme का 7 मॉडल है और इसके अंदर क्या है, बार बार में रीस्टार्ट हो रहा है, तो इसका हम कैसे समाधान करेंगे। तो दोस्तों आपको वीडियो में स्टार्ट से लेकर एंड तक बने रहना है और आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल के आइकन को प्रेस कर देना है ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों आपका ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हम वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले तो हमें ब्राउज पेज को ओपन कर लेना है। ये हमारा ब्राउज पेज ओपन हो गया है, उसके हम टाइप करना है Realme 7 flash file. इसके बाद में हमारी जो पहली वेबसाइट ओपन हुई है रिपेयर my mobile की, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद इसका हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और सबसे पहले तो हमें ओप्पो MTK का ड्राइवर दिखा रखा है, इनको ड्राइवर को इंस्टॉल करना है, मैंने ऑलरेडी कर रखे हैं। और इसके बाद में ये जो बीच वाली फाइल है इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। इसके ऊपर क्लिक करते फाइल डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। मैं यहाँ पे डाउनलोड करने वाला नहीं हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी फाइल को डाउनलोड कर रखा है। इसके बाद में हमें ज़रूरत पड़ेगी एक Asbun tool की, जो फ्री टूल है उसको हमें ओपन करना है। ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, Asbun tool 3.8 वर्जन है इसका। इसके हम डबल क्लिक करेंगे जिससे हमारा ये टूल ओपन हो जाएगा। इसको हम अलाउ कर देंगे। अगर किसी बाइक के पीसी में अगर टूल ओपन नहीं होता है तो उसको विंडो डिफाइंडर ऑफ कर लेना है और रियल टाइम प्रोटेक्शन को भी ऑफ कर लेना है और एंटीवायरस को बिल्कुल बंद कर देना है। मेरे पीसी के अंदर ये टूल चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए मैं किसी को ऑफ नहीं करने वाला हूँ। आप जैसे नीचे लेके जाओगे तो यहाँ पे मैनेज सेटिंग मिलेगा, यहाँ से रियल टाइम प्रोटेक्शन को ऑफ कर देंगे तो आपका टूल रन हो जाएगा। आप देख पा रहे हो हमारा टूल ओपन हो गया है और जो हमने फाइल डाउनलोड की थी इसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। ये फाइल मैंने ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट कर रखी है दोस्तों, मैंने आपको दिखाने के लिए ये फाइल को एक्सट्रैक्ट करके बताया था। ये OFT file होती है, वो इसको हम ऐसे टूल के द्वारा फ्लैश नहीं कर सकते। इसके लिए हम ज़रूरत पड़ेगी स्कैटर फाइल की, तो हम सबसे पहले इसकी स्कैटर फाइल बनाएंगे। इसको हम यहाँ से कट कर देंगे और इसके बाद में हम आएंगे मेनू पे।
या मेनू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में OFP extract tool पे ओके करेंगे। इसके बाद में हमारा एक नया टूल ओपन हो जाएगा। हमारा टूल ओपन हो गया है। इसके बाद में हम जाएंगे SOC पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम हमारा मीडियाटेक डिवाइस, तो मीडियाटेक पे क्लिक कर देंगे और OFP file जो हमने फाइल डाउनलोड की थी इसको हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट कर लेंगे और अब हम आउटपुट पे जाएंगे। भी इसको सेव कहाँ पे करनी है, तो हम इसे रियलमी नाम वाले फोल्डर में सेव कर देते हैं। इसको रियलमी पे क्लिक करके वहीं पे सेव कर देते हैं हम। इसके बाद में हम एक्सट्रैक्ट करेंगे, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। ये हमारी फाइल 1-2 मिनट के अंदर एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। मैंने यहाँ पे वीडियो को फास्ट रोटेट कर रखा है ताकि आपका टाइम ख़राब ना हो। वैसे 2-3 मिनट लग जाती है इस फाइल को एक्सट्रैक्ट होने में। अब आप देख पा रहे हो हमारी स्कैटर फाइल बनके तैयार होगी। इसको हम कट कर देंगे। इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे स्कैटर फाइल बनी है। ये आप देख पा रहे हो MTK Android scatter file तैयार हो गई है हमारी, जो कि आप ये देख पा रहे हो। ये स्कैटर फाइल बन गई हमारी। इस फाइल के द्वारा मोबाइल को फ्लैश कर सकते हैं। इसके बाद हम क्लिक करेंगे ऑटो बाईपास पे क्लिक, यहाँ पे क्लिक करेंगे हम। यहाँ पे क्लिक करते हैं मोबाइल की वॉल्यूम अप डाउन और पावर की तीनों की को प्रेस किएंगे, क्योंकि आप देख पा रहे हो ये बार बार में रिस्टार्ट हो रहा है, मोबाइल ऑफ नहीं हो रहा है। इसके लिए हम तीनों की को प्रेस किए रखेंगे और डाटा केबल को लगाए रखेंगे। जब तक हमारा मोबाइल स्विच ऑफ नहीं होगा ये ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा। आप देख पा रहे हो हमारा मोबाइल ऑटो बाईपास हो गया है। इसको अब हम साइड में रख देंगे। इसके बाद में हम रन SP tool पे क्लिक कर देंगे, नीचे वाले टूल पर क्लिक करेंगे तो हमारा SP tool open हो जाएगा। इसको हम ओके कर देंगे, कोई एरर नहीं है ये। इसके बाद में हम स्कैटर फाइल पे जाएंगे, चूज पे जाएंगे और जो स्कैटर फाइल हमने जिस Realme folder में डाल रखी है उसी के अंदर जाके स्कैटर फाइल को सिलेक्ट कर लेंगे।
इसके बाद में हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो हमारा मोबाइल फ्लैश होना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख पा रहे हो हमारा मोबाइल फ्लैशिंग स्टार्ट हो गई है। और इससे पिछली वाली वीडियो मैंने आपको Asbun tool से फ्लैश करके बताया था, इस बार SP tool से फ्लैश करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। मैं आपको चेक करा दूँ, इसने ड्राइवर भी उठा रखे हैं। आप देख पा रहे हो मीडियाटेक की USB port बना रखी है इसने। और यहाँ पे वीडियो को मैंने स्किप कर रखा है। वैसे फ्लैशिंग होने में 5-7 मिनट लग जाते हैं। आप देख पा रहे हो दोस्तों हमारी फ्लैशिंग कंप्लीट हो गई है। मैं आपको मोबाइल चेक करवा देता हूँ। इसको डाटा केबल निकाल के हम ऑन करेंगे। आप देख पा रहे हो हमारा मोबाइल ऑन हो गया। इसके बाद में इमरजेंसी पे क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे *H813#, जिससे हमारे FRP bypass हो जाएगा। दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।